नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे ceiling fan का थ्री वायर कनेक्शन किस तरीके से किया जाता है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये हमारा ceiling fan में तीन वायर जो है दिया हुआ है और एक वायर हमें पता है कि ये कॉमन है, ठीक है ना। कॉमन वायर मान लीजिए आपको पता है कि ये कॉमन है और ये साफ-साफ दिख भी रहा है कि ये कॉमन है, ठीक। लेकिन इन दोनों में जिसमें कंडेंसर लगा हुआ है उसमें नहीं पता चल रहा है कि कौन सा जो है रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग है। तो इसको देखिए किस तरीके से मतलब पहचानेंगे कि कौन सा रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग है। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, जो ceiling fan का जो फेस और न्यूट्रल जो दिया जाता है वो एक कॉमन में और एक रनिंग वायर में जो है दिया जाता है, ठीक है ना। स्टार्टिंग वायर को बंद कर दिया जाता है। तो वही रनिंग वायर हमें पहचानना है इन दोनों में से कि इन दोनों में से कौन सा रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग है, ठीक है। कॉमन तो हमें पता है, रनिंग और स्टार्टिंग नहीं पता है। और दूसरी चीज़ आप ये जान लीजिए कि ceiling fan किस दिशा में घूमता है। ceiling fan जो होता है वो एंटी क्लॉकवाइज दिशा में घूमता है, ठीक है। जैसे आपने दीवार घड़ी देखी होगी, वो क्लॉकवाइज घूमती है, वो किस तरीके से, इस तरीके से। तो ये क्या है, क्लॉकवाइज है। और जो ceiling fan जो होता है हमारा एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, यानी कि घड़ी की उल्टी दिशा में घूमता है ceiling fan, किस तरह, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो चलिए अब चेक करते हैं कि कौन सा रनिंग है, कौन सा स्टार्टिंग है। देखिए रनिंग वायर में क्या होगा, ceiling fan हमारा एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा और स्टार्टिंग जो वायर होगा उसमें जो ceiling fan है हमारा क्लॉकवाइज घूमेगा, ठीक है। तो जिसमें एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा तो हम समझ जाएंगे कि वो रनिंग वायर है, ठीक है ना, क्लियर है ना। तो चलिए चेक करते हैं। ये हमारा है कॉमन वायर, तो हम एक कॉमन में टच कर लेते हैं। ये हम सीरीज टेस्टिंग करेंगे, सीरीज टेस्ट से ही पता चलेगा कि किस तरीके से चेक करते हैं। ये देखिए एक वायर हमें लगाना है कॉमन वायर में, कॉमन वायर हमें पता है, और बारी बारी से हम दोनों में चेक कर लेंगे। देखिए इसमें हम लगा के पहले चेक कर लेते हैं। ये देखिए ये किधर को घूमा, उधर को। एक बार और देख लीजिए, ये हमने एक कॉमन में लगा दिया और हमने एक, एक इसमें लगाया। ये देखिए, यानी कि ये जो है ये किस तरीके से देखिए भाग रहा है, ऐसे को, इस तरीके से, यानी कि इस तरीके से भाग रहा है। इसका मतलब कि जो ये जो वायर है ये स्टार्टिंग वायर है और ये रनिंग वायर है। अब देखिए रनिंग वायर है ये, ये तो स्टार्टिंग वायर है क्योंकि ceiling fan हमारा ऐसे घूम रहा है। अब इसमें देखिए टच करेंगे तब देखिए किधर घूमेगा, हे, ये देखिए किधर को घूमा, इधर को, यानी कि ऐसे घूमा। तो ये क्या है, एंटी क्लॉकवाइज है, ये एंटी क्लॉकवाइज है। इसका मतलब कि ये वाला जो है हमारा जो वायर, ये वाला जो है ये रनिंग है, यानी कि ये कॉमन है, ये रनिंग है, यानी कि इसमें हमें फेस और न्यूट्रल को इन दोनों वायर में दे देना है। एक बार आप और जो है देख लीजिए कि एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है कि नहीं घूम रहा है। देखिए सही से देख लीजिए एक बार, ये देखिए टच करेंगे थोड़ा सा, ये देखिए उधर को भाग रहा है, यानी कि ऐसे देखिए था और ऐसे भागा, यानी कि ऐसे जो है घूम रहा है। तो ये क्या हो गया, एंटी क्लॉकवाइज दिशा हो गई, यानी कि ये घड़ी की उल्टी दिशा है, ठीक है ना। और ceiling fan हमेशा एंटी क्लॉकवाइज घूमता है, इसका मतलब ये वाला वायर हमारा रनिंग का है और ये हमारा स्टार्टिंग का है, ठीक है ना। तो आप पहचानना जो है सीख गए हैं थ्री वायर कनेक्शन। तो दोस्तों फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।